नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल Automation Hub Sarthak में आप लोगों का स्वागत है। और ये वीडियो सिंपल सा रहेगा। मैं java 8 से java 17 में स्विच कर रहा हूँ। जिन्होंने भी मेरा चैनल अभी तक फॉलो किया है उनको पता है कि मैं अभी तक ऑटोमेशन और सारा java का कोडिंग सब कुछ java 8 में कर रहा था। लेटेस्ट जो JDK का थ्री फिफ थ्री फाइव वन है उस पर ही काम चल रहा था, लेकिन मैंने उनको अनइंस्टॉल कर दिया है क्योंकि मैं java 17 में स्विच कर रहा हूँ। java 17 में इसीलिए स्विच कर रहा हूँ क्योंकि अगर आप गूगल करोगे JDK वर्जन्स अगर आप टाइप करोगे यहाँ पे तो java वर्जन हिस्ट्री में आप जाएंगे तो आप देखेंगे 8 बहुत स्टेबल है, इसका लॉन्ग टर्म सपोर्ट है। देखिए जो भी आप java यूज़ करते हैं मेक श्योर वो LTS है। LTS मतलब long term, long term support होना चाहिए। तो 21 भी आ चुका है, लेकिन मैं फ़िलहाल अभी java 17 में जा रहा हूँ। 21 कब जाएंगे वो मेरे को नहीं पता। अम, यहाँ पर end of free public updates java 8 का एटलीस्ट मई 2026 तक कुछ रहने वाला है। सो 17 का एटलीस्ट 2027 तक, और ये java SE 21 सितंबर 2028 तक रहेगा। देखिए स्विच करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम ये है कि मैं स्विच इसीलिए कर रहा हूँ क्योंकि मेरे को वो एक पर्टिकुलर जगह पे प्रॉब्लम हो रही थी टेस्टएनजी में। आ, वो चीज़ें बाद में बताऊंगा, लेकिन फ़िलहाल अभी स्विच करते हैं। तो अभी मैं अपना कमांड प्रॉम्प्ट ओपन कर रहा हूँ। तो आप देखेंगे java स्पेस माइनस वर्जन किया तो मेरा java is not recognized as an internal और एक्सटर्नल कमांड आ रहा है। मैं स्क्रीन को थोड़ा बड़ा कर देता हूँ। तो टेक्निकली स्पीकिंग मैं अभी पूरा स्टार्टिंग से java Download करूँगा, उसको install करूँगा और फिर java को configure करूँगा। तो जो लोग पहली बार java सीख रहे हैं, वो java 17 पे काम करना चाहते हैं, वो लोग ये वीडियो देख सकते हैं। तो सिंपल कुछ नहीं, Download JDK 17 आपको गूगल में टाइप करना है, ये यहाँ पे चले जाना है। और लेटेस्ट अभी java SE development kit सत्रह दशमलव ज़ीरो डॉट सिक्स अभी चल रहा है, तो आपको ये Download करना है। जो विंडोज़ वाले हैं वो विंडोज़ एक्स सिक्सटी फोर इंस्टॉलर ये वाला लिंक Download करें। एम एस आई और एक्स सिक्सटी फोर कंप्रेस आर्काइव ये ना करें। जो लोग मैक यूज़ कर रहे हैं तो वो simple Mac O S sixty four D M G installer कर लें। कंप्रेस आर्काइव और ये आर्म वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है, ये आर्म कंप्रेस आर्काइव करने की ज़रूरत नहीं है। विंडोज़ वाले ये वाला कर लें और मैक वाले ये वाला कर लें। तो फ़िलहाल मैं अभी विंडोज़ में बता रहा हूँ, मैक का वीडियो मैं डालूंगा फ्यूचर में। तो अभी मैं इसको Download कर रहा हूँ, ये Download स्टार्ट हो गया है, 10 सेकंड में हो जाएगा। फिर इसको install करते हैं। मैं वीडियो को कहीं पॉज नहीं करने वाला हूँ।
दो सेकंड लेफ्ट, एक सेकंड लेफ्ट, जी हो गया। अभी मैं इसको install करने वाला हूँ। इंस्टॉलेशन प्रोसेस इसका स्टार्ट हो, होने हो गया है। इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं होता। नेक्स्ट कीजिए, नेक्स्ट कीजिए, कहीं पे कुछ configure करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ पाथ वगैरह यहाँ पे जाके अपडेट करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे सिंपल आप क्लोज कर दीजिए। तो आप सी ड्राइव में जाइए। अभी देखिए मैं यहाँ पे एक नया कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करता हूँ, जावा install हो गया है। नया कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करता हूँ तो जावा वर्जन अभी टाइप करता हूँ तो देखिए सत्रह दशमलव छः ज़ीरो डॉट सिक्स आ चुका है। install करने के बाद जावा स्पेस माइनस वर्जन में आ जाता है, लेकिन हमें अभी उसको Download करके हमने install तो कर दिया, उसको configure करना बाकी है। तो हम सी ड्राइव में जाएंगे, प्रोग्राम फाइल्स में, यहाँ पे जावा फोल्डर में। अगर आपको याद होगा जावा 8 का यहाँ पर ऊपर जेडीके नीचे जेआरई दो फोल्डर आते थे, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। आप जेडीके फोल्डर के अंदर जाइए, फिर ये पाथ उठाइए, कॉपी कीजिए, दिस पीसी में जाइए, राइट क्लिक कीजिए, प्रॉपर्टीज़ पे आइए, एडवांस सिस्टम सेटिंग्स में आइए, एनवायरनमेंट वेरिएबल्स पे आइए। यहाँ पर आपको न्यू करना है, यूज़र वेरिएबल्स में न्यू करना है, वेरिएबल वैल्यू में वो पाथ देना है और यहाँ पे टाइप करना है जावा अंडरस्कोर होम। इतना आपने कर दिया, ओके। अभी सिस्टम वेरिएबल्स में आएंगे, ये पाथ वेरिएबल पे क्लिक करेंगे, एडिट करेंगे, न्यू करेंगे और बैकस्लैश बिन का पाथ पूरा देंगे, ओके करेंगे, यहाँ पे ओके करेंगे, फिर यहाँ पे ओके करेंगे, हो गया। अभी नया कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करेंगे, सीएमडी और जावा सी करेंगे। तो देखिए अभी लेटेस्ट जावा कॉन्फ़िगरेशन भी हमारा हो चुका है, जावा सी भी काम कर रहा है। तो अभी मेरे जो सारे कोड रहेंगे वो जावा 17 पे ही रहेंगे। और अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एक्लिप्स में जावा 17 के ऊपर मैंने मेवन प्रोजेक्ट का pom dot X M L file कैसे बनाया, वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। एक नया सीरीज़ में शुरू कर रहा हूँ जावा 17 के ऊपर, ऑटोमेशन जावा सब कुछ इसी सीरीज़ में रहेगा, ताकि कुछ बच्चे जिनको प्रॉब्लम्स होती है प्लेलिस्ट से पढ़ने में वो इसी सीरीज़ को देख लें। तो इसी सीरीज़ में मैं ए टू जेड पहले पूरा जावा कवर करूँगा, इंटरव्यू क्वेश्चन सब रहेगा इसमें। फिर उसके बाद आ, मैं ऑटोमेशन भी इसी में स्टार्ट करूँगा। एक ही सीरीज़ में Java, automation, TestNG, framework design सब इसी वीडियो में रहेगा। हालांकि मैं अलग सेपरेट प्लेलिस्ट फ्रेमवर्क डिज़ाइंस वगैरह का बनाऊंगा, लेकिन मैं कोशिश करूंगा यहाँ पे एंड टू एंड एक ही प्लेलिस्ट में सब कुछ एक ही जगह पे हो और ये सारा सब कुछ रहेगा।
selenium 4 के ऊपर। मैं selenium 4.8.3 पे फ़िलहाल काम कर रहा हूँ। आगे फ्यूचर में 4.8.4 5 आएगा तो देखेंगे। तो जावा 17 और selenium 4.8.3 में ही आगे पूरा सीरीज़ रहने वाला है। उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा अपडेट आपको पसंद आया होगा। जो लोग पहली बार जावा को अपने सिस्टम में Download करना चाहते हैं वो कर लें। एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखिए, अगर आपने पुराना जावा आपका है तो पहले उसको कमांड प्रॉम्प्ट से जाके, एक सेकेंड, पहले आप कंट्रोल पैनल से जाके वो पुराना जावा पहले जे और जे डी के पहले अनइंस्टॉल कीजिए। एक बार उसको अनइंस्टॉल करेंगे फिर जाके इसको अपडेट कीजिए, वरना उसके ऊपर उसका वो होप तो जाएगा, लेकिन फिर भी मैं बोलूँगा कि आप उसको डिलीट कर दीजिए। पाथ वेरिएबल वगैरह ध्यान से चेक कर लेना। जो नए हैं वो आज का वीडियो शुरू से फॉलो करें, आपको समझ आ जाएगा। Thank you so much. Sarthak signing off.